आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
CANNIZARO reaction देखिए अभी हम सेल्फ CANNIZARO reaction की बात कर रहे हैं इस वीडियो में। तो इसके लिए क्या होता है कि दो मॉलिक्यूल्स होते हैं, दो मॉलिक्यूल्स सेम एल्डिहाइड के। दो मॉलिक्यूल्स किसके हैं आपके? सेम एल्डिहाइड के, बिकॉज अभी मैंने बोला हम सेल्फ CANNIZARO की बात करेंगे। सेम एल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल्स हैं जिनमें आपका जो अल्फा हाइड्रोजन एटम है वो प्रेजेंट नहीं है, not present. Okay, alpha hydrogen atom वहाँ पर प्रेजेंट नहीं हो, उस टाइम पे आपकी CANNIZARO reaction प्रोसीड करेगी। अब जो रिएक्शन प्रोसीड करेगी इसमें क्या होता है, ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होती है। कौन सी? Disproportionation reaction. Okay, disproportionation reaction भी कह सकते हैं या फिर आप इसको रिडॉक्स रिएक्शन भी बोल सकते हैं। अब डिस्प्रोपोर्शनेशन या फिर रिडॉक्स रिएक्शन में क्या होता है कि एक कंपाउंड आपका ऑक्सीडाइज्ड होगा और एक कंपाउंड क्या होगा, रिड्यूस्ड होगा, ठीक है। और ये रिएक्शन जो है ये स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में होती है। किसकी प्रेजेंस में? स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है। अब एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड का एक ऑक्सीडाइज कंपाउंड और एक रिड्यूस्ड कंपाउंड क्या मिलेगा? देखिए इसका मतलब आपको एक मिलेगा अल्कोहल जो कि रिड्यूस्ड कंपाउंड होगा, ये क्या है, रिड्यूस्ड कंपाउंड, ठीक है। और जो ऑक्सीडाइज्ड कंपाउंड होगा वो क्या होगा, एसिड। ये आपका कैसा कंपाउंड हो जाएगा, ऑक्सीडाइज्ड कंपाउंड। ओके ओके, ये तो थी आपकी CANNIZARO reaction की एक ब्रीफ इंट्रो कि इस रिएक्शन में होती कैसे है, क्या क्या किस कंडीशन में रिएक्शन प्रोसीड करती है। ओके, अभी हमने बोला कि इस रिएक्शन में आपका स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है। ओके, अब बेस की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। एक केस बनेगा आपका जहाँ पे कंसंट्रेशन हाई हो और दूसरा केस ले सकते हो जहाँ पे आपकी बेस की कंसंट्रेशन क्या हो, लो। अब हम सबसे पहले मैकेनिज्म की बात करेंगे जब आपकी जो बेस की कंसंट्रेशन है वो क्या है, ठीक है। तो अभी मैकेनिज्म देखते हैं हम इस रिएक्शन का। ओके, मैकेनिज्म में पहले सबसे पहले जो हमारी कंडीशन है वो क्या है, बेस की कंसंट्रेशन हम लो लेके चल रहे हैं। ओके, देखिए अब ये जो रिएक्शन है ये कैसे प्रोसीड करती है। सबसे सिंपलेस्ट हमारा जो एल्डिहाइड है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं है वो है हमारा formaldehyde, H C double bond O H. यहाँ पे कोई भी अल्फा हाइड्रोजन जो है वो प्रेजेंट नहीं है, राइट। अब आपका जो बेस है, बेस क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, तो ये किसका काम करेगा, यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा और ये इस कार्बन इलेक्ट्रोफिलिक जो आपका कार्बन है इस पे अटैक करेगा और बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका क्या कंपाउंड फॉर्म होगा, ये O H C H O negative और ये हाइड्रोजन, ठीक है। अभी ये जो आपका स्टेप था ये कैसा स्टेप है, फास्ट स्टेप है, बिकॉज यहाँ पे आपका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, इजीली यहाँ पे जो कार्बोनिल, जो, अ, इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन है आपका कार्बोनिल का, इस पे अटैक कर देगा। ओके, अभी नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, ये जो इसका दूसरा मॉलिक्यूल है आपका जो फॉर्मेल्डिहाइड का दूसरा मॉलिक्यूल ये हो गया। अभी यहाँ पे क्या होता है, इस स्टेप में हाइड्राइड ट्रांसफर होता है। इस स्टेप में क्या होगा, हाइड्राइड ट्रांसफर, और यही इस रिएक्शन का स्लो स्टेप होता है और यही इसका आरडीएस भी होता है, ठीक है। ये रिएक्शन यहाँ पे इक्विलिब्रियम में होती है। ओके, तो ये इसका क्या है, आरडीएस स्टेप है। यहाँ पे क्या होगा, जो ये ओ नेगेटिव है ये अपना इलेक्ट्रॉन वापस इधर डोनेट करेगा और ये जो हाइड्रोजन है ये अटैक करेगा, यहाँ पे शिफ्ट हो गया हाइड्रोजन और ये बॉन्ड इधर ऐसे मूव कर गया। ओके, अभी आपका क्या प्रोडक्ट फॉर्म होता है यहाँ पे वो देखते हैं। देखिए तो ये तो क्या बन गया आपका, यहाँ पे क्या आ गया डबल बॉन्ड ओ, तो ये आपका हो गया यहाँ पे O H C double bond O H, ये क्या बन गया आपका एसिड जो कि एक ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट है, plus H C H H O negative. Okay, अभी जो लास्ट और नेक्स्ट स्टेप है उसमें क्या होगा, प्रोटॉन एक्सचेंज हो जाएगा, बिकॉज जो आपका एसिड है वो अपना प्रोटॉन लीव करेगा और यहाँ पे प्रोटॉन एक्सचेंज होगा एसिड और इसके बीच में। तो यहाँ पे आपका जो कंपाउंड है, एक कंपाउंड तो क्या बनेगा C H three O H, अगर इस कंपाउंड को शॉर्ट फॉर्म में लिखें तो ये क्या लिखा जाएगा, C H three O negative, right. तो ये यहाँ पे हमने इसको क्या लिखा, C H three O H plus जो कि हमारा क्या है यहाँ पे अल्कोहल है, प्लस आपका क्या बनेगा H C O O negative, ये हमारी फॉर्मेट आयन बन गई। ओके, अब देखिए हम इस रिएक्शन के रेट की बात करते हैं। तो अगर आप रेट ऑफ रिएक्शन की बात करें तो देखिए स्लो स्टेप हमारा कौन सा है, हाइड्रेट ट्रांसफर वाला हमारा स्लो स्टेप है। ओके, अभी देखिए ये जो आपकी एनायन बनी है इस कंपाउंड को हम अपना एक नाम दे देते हैं, that is A negative. Okay, इस कंपाउंड का नाम क्या है, ए नेगेटिव, राइट। अब हम रेट ऑफ रिएक्शन की बात करते हैं तो ये हमारा स्लो स्टेप है, आरडीएस स्टेप है, तो रेट हमारा इसी पे डिपेंड करेगा। तो आपके इसके अकॉर्डिंग हमारा रेट किस पे डिपेंड करेगा, एक तो इस ए नेगेटिव आयन पे और दूसरा हमारे जो हमारा फॉर्मेल्डिहाइड है इस पे। तो फॉर्मेल्डिहाइड का मतलब एच सी एच ओ और ए नेगेटिव। ओके, अब ए नेगेटिव तो हमें पता नहीं है बिकॉज ये तो रिएक्शन के बीच में बन रहा है, ये हमारा स्टार्टिंग कंपाउंड नहीं है। तो अभी हमें यहाँ पे क्या निकालनी पड़ेगी, ए नेगेटिव की कंसंट्रेशन, और ए नेगेटिव की कंसंट्रेशन आप किससे निकालेंगे, ये जो आपका इक्विलिब्रियम है इस इक्विलिब्रियम से आप ए नेगेटिव की कंसंट्रेशन निकालेंगे। ये आपने काइनेटिक्स में पढ़ा हुआ होगा कि हम कैसे इक्विलिब्रियम पे निकालते हैं। तो देखिए जब यहाँ पे आप के इक्विलिब्रियम लगाएँगे तो के इक्विलिब्रियम क्या बोलता है कि सबसे पहले जो आपका प्रोडक्ट है वो डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट। तो प्रोडक्ट यहाँ पे क्या फॉर्म हुआ आपका? ए नेगेटिव, राइट। तो ए नेगेटिव की कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय में फॉर्मेल्डिहाइड और बेस की कंसंट्रेशन, तो डिवाइडेड बाय क्या आएगा? एच सी एच ओ और ओ एच नेगेटिव, राइट। चलिए अभी इस, ये आपको पता चल गया यहाँ से। अभी हम इस चीज़ को नीचे लिख लेते हैं। ये था हमारा के इक्विलिब्रियम जो कि ए नेगेटिव की कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय फॉर्मेल्डिहाइड और बेस की कंसंट्रेशन के इक्वल था। ओके, अभी हम इस स्टेप में से क्या करेंगे, ए नेगेटिव जो है इसकी कंसंट्रेशन निकाल लेते हैं। तो यहाँ से जब आप ए नेगेटिव की कंसंट्रेशन निकालेंगे तो वो क्या निकल के आएगी, के इक्विलिब्रियम फॉर्म इंटू फॉर्मेल्डिहाइड इंटू में बेस की कंसंट्रेशन। अब इस ए नेगेटिव की जो हमारी कंसंट्रेशन आई है इसको हम सब्सटीट्यूट करेंगे हमारे इस इक्वेशन में। जब आप इस कंसंट्रेशन को इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करेंगे तो यहाँ पे क्या रेट क्या निकल के आएगा आपका, rate is equals to K into में फॉर्मेल्डिहाइड, राइट। और ए नेगेटिव की इक्वेशन किसके इक्वल है, के इक्विलिब्रियम इंटू में फॉर्मेल्डिहाइड इंटू में ओ एच नेगेटिव बेस की कंसंट्रेशन की, राइट। ओके, अभी हम इसको और सिंप्लीफाई वे में के लिख सकते हैं, के और के इक्विलिब्रियम, because ये दोनों ही कांस्टेंट है तो हम इनको एक नया कांस्टेंट दे देते हैं, that is K dash plus into में फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड दो फॉर्मेल्डिहाइड्स प्रेजेंट है तो यहाँ पे आ जाएगा फॉर्मेल्डिहाइड का स्क्वायर और ये हो गया आपका ओ एच नेगेटिव, ठीक है। अब हम इस रिएक्शन के कुछ करेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं। देखिए ये हमारी कौन सी CANNIZARO\'S REACTION है, राइट, इन लो कंसंट्रेशन। हमने पहले ही बताया था कि मैकेनिज्म हम कहाँ पढ़ रहे हैं, low concentration of strong base. Okay, तो जब CANNIZARO की स्ट्रॉन्ग बेस में लो कंसंट्रेशन होती है उस टाइम पे आपकी रिएक्शन बायोमोलिक्यूलर है। सबसे पहला पॉइंट, रिएक्शन क्या है, बायोमोलिक्यूलर, बिकॉज ये रिएक्शन सिर्फ फॉर्मेल्डिहाइड और बेस पर ही डिपेंड कर रही है, इस वजह से ये बायोमोलिक्यूलर है। And two plus one three third order kinetics की रिएक्शन है। कौन से ऑर्डर फॉलो कर रही है, third order kinetics. Okay, and third order kinetics की रिएक्शन है, बट देखिए सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स है with respect to formaldehyde, second order with respect to formaldehyde HCHO and first order with respect to base.
विद रिस्पेक्ट टू आपका बेस। ओके, तो ये हमारा CANNIZZARO सेल्फ CANNIZZARO REACTION थी जब बेस की कंसंट्रेशन कम होती है। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे जब हमारे बेस की कंसंट्रेशन हाई हो जाती है उस टाइम पे आपकी CANNIZZARO REACTION कौन सा ऑर्डर काइनेटिक्स फॉलो करती है, बायोमोलिकुलर क्या होता है वो सब, और मैकेनिज्म कैसे प्रोसीड करता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।